अगर आप ब्रेकफास्ट के लिए या फिर लंच बॉक्स के लिए कुछ हेल्दी और टेस्टी बनाने की सोच रहे हैं तो आप इस रेसिपी को फटाफट से मिनटों में बना करके तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, साथ ही साथ ये बहुत हेल्दी भी है, क्योंकि इसमें कम ऑयल का और खूब सारी सब्जियों का यूज़ होता है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Neelam और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं सूजी के uttapam की रेसिपी। तो चलिए आज की इस मज़ेदार, हेल्दी और टेस्टी रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। suji ka uttapam बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में हम ले लेंगे एक कप सूजी। जिस सूजी से हम उपमा बनाते हैं वही वाली सूजी हमें यहाँ पे यूज़ करना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा कप दही। जितनी हमने सूजी ली है उसका आधा हमें यहाँ पे दही का यूज़ करना है। कोई भी दही आप यूज़ कर सकते हैं, गाढ़ी हो पतली हो कैसी भी हो चलेगा। बस अगर आपकी दही थोड़ी सी खट्टी हो तो आप यहाँ पे कम दही का यूज़ करिएगा। अब अच्छे से सूजी को हम दही के साथ मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कितना मॉइस्चर इस सूजी में आ गया है और सूजी जो है थोड़ी थोड़ी सी फूलने लगी है। तो चलिए सूजी और दही को मैंने यहाँ पे अच्छी तरीके से मिला लिया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो आधा कप पानी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। खूब सारा पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे, जितनी पानी की हमें रिक्वायरमेंट होगी धीरे धीरे करके हम इसमें पानी ऐड करते जाएंगे। सूजी जो है वो पानी को धीरे धीरे सोक करती जाती है, इसलिए बहुत ज़्यादा हमें पानी का इसमें यूज़ करना पड़ता है। तो अच्छे से मैंने इसे मिला लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से वापस से हम इसे एक बार मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं ये मिक्सचर जो है अभी कितना गाढ़ा आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए इतना गाढ़ा ये बन चुका है। तो चलिए एक बार वापस से इसे मैं मिला देती हूँ और मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक देंगे और ढक करके पाँच मिनट के लिए हम इसे रेस्ट पे छोड़ देंगे ताकि सूजी जो है अच्छी तरीके से फूल जाए। तो चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं, एक बार ढक्कन उठा करके हम चेक कर लेते हैं कि देखिए आप देख सकते हैं सूजी जो है बहुत ही अच्छी तरीके से फूल चुकी है और साथ ही ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी हो चुकी है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके फिर से पानी डालते जाएंगे और बैटर को हम थोड़ा सा पतला कर लेंगे। तो वन फोर्थ कप मैंने पानी यहाँ पे वापस से डाल दिया है। मिला लेंगे इसे और आप देख सकते हैं अभी भी बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। तो टोटल आधा कप पानी मैंने यहाँ पे फिर से डाल दिया है। तो चलिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिला लिया है। आप देख सकते हैं uttapam बनाने के लिए बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। तो चलिए इसको आप साइड में रख देते हैं। उसके बाद uttapam के लिए हम टॉपिंग बना करके रेडी करेंगे। तो उसके लिए एक मिक्सिंग बाउल में हम ले लेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च हम ले लेंगे, साथ ही एक टमाटर को हम छोटा छोटा काट करके यहाँ पे ऐड करेंगे। टमाटर के बीज को मैंने निकाल दिया है क्योंकि वो थोड़ा सा गीला गीला सा हो जाता है। साथ ही दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च हम डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें खूब सारी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप तीखा कम खाते हैं या फिर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च को यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो अपनी चॉइस के कोई एक्स्ट्रा मसाले जैसे कि धनिया पाउडर या फिर जीरा पाउडर आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। मैं एकदम सिंपल बना रही हूँ इसलिए मैंने इसमें कुछ भी मसाले ऐड नहीं किए हैं। तो चलिए uttapam की टॉपिंग भी हमारी यहाँ पे एकदम रेडी हो चुकी है, उसको भी साइड में रख देंगे। उसके बाद एक तवे पर हम आधी छोटी चम्मच ऑयल डालकर पूरे तवे पर उसको अच्छी तरीके से फैला करके हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। और जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा हम एक से डेढ़ बड़ी चम्मच uttapam का ये बैटर डाल देंगे और उसे बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरीके से हम फैला करके उसे राउंड शेप दे देंगे।
जितना बड़ा या फिर छोटा आप ये uttapam बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप यहाँ पे बैटर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसे लंच बॉक्स के लिए बना रहे हैं तो आप थोड़ा छोटा छोटा बना सकते हैं, पर अगर आप इसे ब्रेकफास्ट के लिए बना रहे हैं तो दो की जगह एक खा लीजिए, थोड़ा सा बड़ा बना लीजिए, उससे आपका टाइम भी बच जाएगा। तो अच्छे से बैटर को फैलाने के बाद ऊपर से हम इसमें ये टॉपिंग डाल देंगे। इसमें मैंने सिर्फ प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च का यूज़ किया है। आप अपने चॉइस की कोई भी सब्ज़ी यहाँ पे डाल सकते हैं जो भी आप पसंद करते हैं। अब हम एक छोटा वाला स्पून ले लेंगे और ये सारी सब्जियों को धीरे धीरे करके हम प्रेस करते जाएंगे ताकि uttapam के बैटर के साथ ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। नहीं तो क्या होगा, जब हम उसे पलटेंगे ना तो सारी सब्जियाँ इधर उधर बिखर जाएगी। अब एक छोटी चम्मच हम यहाँ पे ऑयल डाल देंगे, थोड़ा सा साइड साइड में डालेंगे और थोड़ा सा ऑयल हम यहाँ पे ऊपर में डाल देंगे। एक से दो मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे। उसके बाद इस तरीके से उठा करके चेक करेंगे, अगर ये आसानी से निकल रहा है मतलब ये एक तरफ से अच्छे तरीके से पक चुका है, तो धीरे से हम उठा करके इसे पलट देंगे। और अगर आप इसे ज़्यादा डार्क ब्राउन करना चाहते हैं तो आप थोड़ी देर के लिए इसे और पका सकते हैं। वापस से हम दूसरी तरफ से उठा करके देखेंगे, अगर वो निकल रहा है मतलब कि ये दोनों तरफ से अच्छी तरीके से पक चुका है। तो चलिए एक uttapam हमारा बन करके तैयार हो गया है। इसको एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। अब इसी तरीके से तवे पे थोड़ा सा ऑयल डालकर बाकी के uttapam को बना करके हम यहाँ पे रेडी करेंगे। बस आपको ध्यान रखना है कि जब आप uttapam को फैला रहे हो तो बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और सब्जियों की टॉपिंग इस तरीके से ऊपर डालने के बाद अच्छे से उसे प्रेस कर देना है ताकि पलटने के समय वो निकले नहीं। तो चलिए देख सकते हैं दूसरा uttapam भी हमारा यहाँ पे बन करके तैयार हो गया है। तो तीन से चार uttapam मैंने यहाँ पे बना करके रेडी कर लिए हैं। छोटे छोटे साइज़ में बनाएंगे तो आपके थोड़े ज़्यादा uttapam बन जाएंगे, बड़े बड़े साइज़ में बनाएंगे तो एक कप सूजी से आपके पाँच से छः uttapam बन करके तैयार हो जाते हैं। देख सकते हैं कितना सुंदर सा ये देखने में दिखाई दे रहा है, बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। बहुत ही कम मेहनत में, कम मसालों में एकदम हेल्दी और टेस्टी नाश्ता फटाफट से हमारा यहाँ पे बन करके तैयार हो जाता है। आप इसे टोमेटो केचप के साथ या फिर हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी लगती है और लंच बॉक्स के लिए तो ये बेस्ट रेसिपी है, फटाफट से बन करके तैयार हो जाती है। तो आप भी सूजी के uttapam की रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइए, खाइए। और अगर आपको आज की रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।